Hello everyone, my name is Doctor Shipra. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel learn with Doctor Shipra पर। आज का हमारा टॉपिक है Esophageal Varices। इस टॉपिक को पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक सर्जिकल एनाटॉमी ऑफ esophagus नहीं पढ़ा है तो आप चेक कर सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो हम बात करते हैं Esophageal Varices के बारे में। तो इसोफेजियल मीन्स esophagus, varices का मतलब क्या होता है, जो वेन्स होती हैं वो enlarged हो जाए एंड swollen हो जाए, तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, varices। तो इस वर्ड से हमें क्या पता चला, esophagus की जो वेन्स हैं वो क्या हो गई है, enlarge हो गई है एंड swollen हो गई है। अब कौन सी वाली वेन हुई है, तो आप यहाँ देखिए, ये एक डायग्राम है, ये लोअर esophagus है जो कहाँ पे आया है, stomach में। ये जो जंक्शन है वो कौन सा है, गैस्ट्रो इसोफेजियल जंक्शन, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए कि ये जो लोअर esophagus की जो वेन है वो सब क्या हो गई है, swollen हो गई हैं, इलोंगेटेड हो गई हैं, मतलब enlarged हो गई हैं एंड डायलेशन हो गया इनका, ठीक है। तो ये जो कंडीशन बनी है esophagus में जो वेन्स की, इसे ही हम क्या बोलते हैं, Esophageal Varices, ठीक है। अब इसोफेजियल जो varices है वो develop कैसा होता है, क्या होती है उसमें पैथोजेनेसिस उसकी, इस पे हम बात करते हैं। तो नॉर्मली जो होता है ब्लड फ्लो होता है, जो वेन्स होती है आके ड्रेन किस में होती है, portal vein में होती है, ठीक है। अगर पोर्टल हाइपरटेंशन हो जाता है किसी भी कारण से तो उसके कारण क्या होता है, Esophageal Varices की कंडीशन बन जाती है। अब आप देखिए, अब पोर्टल हाइपरटेंशन किस कंडीशन में बढ़ेगा, मेनली जो सीरियस liver diseases होते हैं उनमें पोर्टल हाइपरटेंशन बढ़ जाता है। और क्या हो सकता है, अगर नॉर्मल ब्लड फ्लो है जो liver का वो ब्लॉक हो जाए किसी भी कारण से, बाय the way कोई clot हो जाए, कोई scar tissue हो जाए, उसके कारण क्या होगा, जो यहाँ पे जो ब्लड होगा, ये portal vein है, इसका ब्लड दोबारा क्या होगा, बैक फ्लो होने लग जाएगा। अगर ब्लड जो है वो बैक फ्लो होगा तो बैक फ्लो होके कहाँ जाएगा, स्मॉल वेन्स में या वेसल्स में जाएगा। अब स्मॉल स्मॉल जो वेन्स हैं वो इतना प्रेशर नहीं ले पाती हैं जितना portal vein बड़ी वेन है। तो अब ये क्या करेगा, जहाँ स्मॉल वेन्स में जाएगा उन वेन्स को क्या कर देगा, enlarge कर देगा और swollen कर देगा, ठीक है। अब यहाँ से जो वेन्स जा रही है वो esophagus को भी जा रही है, तो पोर्टल हाइपरटेंशन होने के कारण क्या होगा, जो हमारी esophagus की जो वेन्स हैं वो भी क्या हो जाएगी, enlarge हो जाएगी एंड swollen हो जाएगी, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि वो rupture भी हो सकती है, उसके कारण क्या होगा, bleeding होगी। अब इसके कॉज क्या होते हैं, हमने अभी बात किया, फर्स्ट तो क्या हो गया, liver cirrhosis की कंडीशन हो जाए। अब liver cirrhosis हो रही है मतलब कोई Severe Liver disease हो रही है, तो hepatitis के कारण भी हो सकता है, कोई infection हो उसके कारण भी हो सकता है, Alcoholic liver disease में हो सकता है, fatty liver disease में हो सकता है। तो ये कुछ एक कंडीशन है किसके लिए, Esophageal Varices के लिए।
उसके अलावा हमने बात किया कि अगर कोई भी Blood clot हो जाए या thrombosis हो जाए किसमें, Portal vein में या splenic vein में, उसके कारण भी क्या होता है, पोर्टल हाइपरटेंशन बढ़ जाता है, ठीक है, तो उसके कारण भी हो सकता है। कोई भी parasitic infection हो, parasitic infection हो जाएगा तो क्या होगा, liver सेल्स डैमेज हो सकती है, ठीक है, लंग डैमेज हो सकता है और intestine डैमेज हो सकती है, ठीक है। अब उसके अलावा अगर कोई Tumor होता है esophagus में या कार्सिनोमा होता है esophagus का, उसके कारण भी क्या होता है, वेन्स पे प्रेशर आता है, प्रेशर होने के कारण क्या होता है, वेन्स डायलेटेड इलोंगेटेड हो जाती हैं या swollen हो जाती हैं, ठीक है। अब हम बात करें रिस्क फैक्टर, ठीक है, इसोफेजियल हो गया, उसके बाद उसके रिस्क क्या क्या है। जनरली जो होता है वो किसमें मिलेगा, जिसमें Severe Liver disease है उनमें हमें मिलेगा, लेकिन bleeding की कंडीशन नहीं मिलती है, ठीक है। हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि सभी इसोफेजियल varices की कंडीशन में bleeding होगी। अब bleeding अगर प्रेजेंट है varices में तो क्या होगा, अगर बहुत ज़्यादा पोर्टल हाइपरटेंशन बढ़ा हुआ है उस कंडीशन में क्या होगा, हमें bleeding मिलेगी। सेकंड क्या हो गया, अगर जो varices हैं वो बहुत ज़्यादा लार्ज हैं, बड़ी बड़ी हैं, तो उस कंडीशन में क्या होगा, ब्लीड कर सकता है। थर्ड जो होगा, जब हम उसे एंडोस्कोपिकली एग्जामिन करेंगे किसका, इसोफेजियल वेन्स का, तो वो हमें रेड मार्क के तरीके से शो होगी varices, ठीक है, तो वो भी क्या हो जाएगा, इसोफेजियल varices का हो जाएगा। अगर liver फेलियर हो गया या Severe cirrhosis हो गई, उस कंडीशन में जो है इसोफेजियल varices में bleeding की कंडीशन हो जाती है। अगर esophageal varices किसी को है, उस कंडीशन में भी अगर वो कंटिन्यूअसली अल्कोहल कंज्यूम कर रहा है तो उस कंडीशन में उसको bleeding की कंडीशन हो जाती है, ठीक है। अब हम यहाँ बात करें Symptoms की, तो जनरली esophageal varices में कोई साइन एंड Symptoms नहीं आते हैं जब तक कि वो ब्लीड ना करे, ठीक है। जब तक पेशेंट ब्लीड नहीं करने लगेगा, जब तक उसको मुंह से उल्टियों में या वॉमिट में उसके blood नहीं आने लगेगा, तब तक हमें पता नहीं चलेगा। अब अगर ब्लीड कर रहा है तो उसमें क्या होगा, वॉमिट blood में आएगा, किसमें, वॉमिटिंग में, जिसको हम क्या बोलते हैं, हेमेटमेसिस, ठीक है। डिस्फेजिया होगा पेशेंट को, पेशेंट अगर कोई भी चीज़ स्वेलो करने की कोशिश करेगा उसमें उसको दिक्कत होगी। लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस हो सकता है सीवियर केस में, जैसे अगर किसी पेशेंट को ज़्यादा bleeding हो रही है तो उस कंडीशन में उसको क्या हो सकती है, उसकी कॉन्शियसनेस जा सकती है। लाइट हेडनेस होगा, ठीक है। अब इसके कॉम्प्लिकेशंस, तो हम जनरली बात करें कि हमारे जो liver सॉरी जो esophageal varices है उस कंडीशन में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है पेशेंट को जब तक कि वो bleeding नहीं हो रहा है। अगर सीवियर केसेस में bleeding हो रही है, अगर bleeding हो रही है तो उसके कारण क्या होगा, पेशेंट वेजोवेगल शॉक में जा सकता है, ठीक है, उसके कारण पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो ये क्या हो जाएंगे इसके कॉम्प्लिकेशंस।
अब हम बात करें, हमने देखो कॉज पढ़ लिया, हमने Symptoms पढ़ लिए, अब हम बात करें Diagnosis की। Diagnosis में क्या है, हम पेशेंट को एंडोस्कोपिकली एग्जामिनेशन करवा सकते हैं। तो आपको यहाँ डायग्राम में ये देखो, ये जो वेन्स है esophagus की, ये सारी क्या है, डायलेटेड और इलेंगेटेड दिख रही है, ठीक है, इजीली विजिबल है। तो एंडोस्कोपिक जब एग्जामिनेशन कराएंगे तो ये होगा। एंडोस्कोपी दोनों तरीके से करा सकते हैं, एंडोस्कोप की हेल्प से भी करा सकते हैं और कैप्सूल एंडोस्कोपी भी करवा सकते हैं। सेकंड जो है वो डॉपलर अल्ट्रासाउंड जब हम करवाएंगे तो ये देखिए, ये जो रेड और ब्लू से शो हो रहे हैं ये क्या है, Portal vein. तो इसमें Portal vein जो है आपको डायलेटेड शो हो रही है, ठीक है। सिटी स्कैन की बात करें तो सिटी स्कैन में हमें क्लियरली ये जो देखिए आप यहाँ पे जहाँ पे मेरा कर्सर है ये क्या है, इसोफेजियल वेन है जो कि हमें डायलेटेड दिख रही है। अब हम मैनेजमेंट की बात करें, फर्स्ट जो है हम लोग सेल्फ मैनेजमेंट की बात करेंगे। सेल्फ मैनेजमेंट का मतलब है अगर पेशेंट अल्कोहल ले रहा है तो वह अल्कोहल कंजप्शन को रोक दे, उससे क्या होगा, bleeding के चांस कम हो जाएंगे। सेकंड, कहीं ना कहीं हमारा liver डैमेज हो रहा है, liver में cirrhosis हो रहा है, उसके कारण से क्या हो रहा है, पोर्टल हाइपरटेंशन हो रहा है। अगर पेशेंट को हम हेल्दी डाइट देंगे, प्लांट बेस्ड देंगे, जैसे होल ग्रेन हो गया, फ्रूट्स हो गया, लीफी वेजिटेबल्स हो गई, ये सारी चीज़ें अगर हम पेशेंट को देंगे तो उसके liver पे ज़्यादा लोड नहीं आएगा, उसके कारण भी क्या होगा, पोर्टल हाइपरटेंशन कुछ हद तक रिलीज होगा। हम अवॉइड करेंगे पेशेंट को कोई भी फ्राइड फूड नहीं देंगे। फ्राइड फूड देंगे तो उसके डाइजेशन के लिए liver को ज़्यादा वर्क करना होगा, बाइल सीक्रेट करने के लिए, तो उससे क्या होगा, पेशेंट उसको ज़्यादा दिक्कत होगी। और hepatitis के जो रिस्क है हमें उन्हें कम करना होगा। मेडिकेशंस की बात करें तो मेडिकेशंस में हम यहाँ वही मेडिसिन देंगे या वही चीज़ें देंगे जो क्या करेगा, कहीं ना कहीं पोर्टल हाइपरटेंशन को रिड्यूस करने में हेल्प करे। तो फर्स्ट हम बीटा ब्लॉकर्स देंगे, जैसे प्रोपेनोलॉल हो गया, एटेनॉल हो गया। सेकंड हम एंटीबायोटिक्स देंगे, ठीक है, सेफ्ट्राइजोन वगैरह। आईवी फ्लूइड और blood ट्रांसफ्यूजन बीटी, इसकी ज़रूरत हमें कब होगी, जब पेशेंट को bleeding हो रही है, उस कंडीशन में हम उसका फ्लूइड मैनेज करेंगे, ठीक है। अब हम बात करें इमरजेंसी Treatment की, कि अब ये तो नॉर्मल कंडीशन है, अगर किसी को varices है तो हम मेडिसिन से और सेल्फ मैनेजमेंट से उसको क्योर कर लेंगे। लेकिन हमारे पास पेशेंट आया है जिसको bleeding हो रही है, उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, तो हम ब्लड लॉस को रोकने के लिए हम क्या करेंगे, variceal ligation and elastic banding, ठीक है। वेरिसेल लाइगेशन कर सकते हैं या इलास्टिक बैंडिंग कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, एंडोस्कोप की हेल्प से हम क्या करते हैं, जो भी वेन्स डायलेटेड है उनको लाइगेट या बैंडिंग कर देते हैं। हमें मेंटेन करना है प्लाज्मा वॉल्यूम, तो हम आईवी फ्लूइड भी दे सकते हैं। अगर उसका हीमोग्लोबिन लेवल 8 से नीचे चला गया, 8 ग्राम पर डीएल से नीचे है, तो उस कंडीशन में हम ब्लड ट्रांसफ्यूजन भी कर सकते हैं। cirrhosis के अगर कंडीशन है, पेशेंट को बहुत ज़्यादा liver cirrhosis है, liver पूरी तरीके से ख़राब हो चुका है, उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, liver ट्रांसप्लांटेशन भी करने की अगर ज़रूरत है तो हम उसे परफॉर्म करेंगे। स्क्लेरोथेरेपी कर सकते हैं। और एक जो कॉमनली परफॉर्म किया जाता है that is tips. क्या होता है ये, ट्रांसजुगुलर इंट्राहेपेटिक पोर्टोसिस्टेमिक शंट, ठीक है।
अब आपको यहाँ डायग्राम में देखिए आप, यहाँ आपको डायग्राम में दिख रहा होगा ये ग्रीन कलर से जिसे मैंने शो किया है ये क्या है, हिपैटिक वेन, ठीक है। ये जो आपको नीचे येलो कलर से शो हो रहा है वो क्या है, Portal vein. हम क्या करते हैं इसमें Portal vein और हिपैटिक वेन के बीच में एक, ये देखिए यहाँ पे इनके बीच में हमने क्या डाल दिया, एक शंट डाल दिया। अब ये क्या करेगा, लीवर में जो प्रेशर है उसको कम कर देगा, ठीक है। और ये जो यहाँ से इसको क्या कर देगा, बाईपास कर देगा लीवर को, जिसकी वजह से क्या होगा, डायरेक्ट जो ब्लड है अब कहाँ जाएगा, लीवर को बाईपास करते हुए हार्ट में जाएगा। उससे क्या होगा, पोर्टल हाइपरटेंशन कम होगा और जो bleeding है वो भी रुक जाएगी। अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद आया हो तो please like and subscribe to my channel. Thank you.